हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों कल हमने रिसर्च का टॉपिक किया था जिसके अंदर हमने टाइप ऑफ रिसर्च और टाइप ऑफ सैम्पलिंग की बात की थी। इस दौरान हमारा एक टॉपिक रह गया था, वो था Steps Of Research. आज उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एक सिंपल रिसर्च करते हैं तो उसके अंदर कौन कौन से स्टेप होते हैं और हमें किस तरह से अपनी रिसर्च करनी है, और इसमें से काफ़ी बार क्वेश्चन आए हैं। तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं इसके बारे में। देखिए सबसे पहला जो स्टेप आएगा हमारा वो होगा सिलेक्शन ऑफ प्रॉब्लम। सबसे पहले हमें प्रॉब्लम पता होना चाहिए, उसको सिलेक्ट करना है। और उसके बाद आएगा हमारा लिटरेचर सर्वे, यानी कि पीछे इसके बारे में क्या कुछ हो चुका है, कहाँ तक इसकी रिसर्च हो चुकी है, उसके बारे में हमें पता करना है। उसके बाद आता है दोस्तों मेकिंग हाइपोथेसिस, यानी कि परिकल्पना का निर्माण करना कि हमारी जो रिसर्च है वो किस तरह से होगी और क्या परिणाम हमें चाहिए, इस तरह की यानी कि एक कल्पना करना, परिकल्पना करना पहले से, ठीक है। और उसके बाद आएगा दोस्तों शोध की रूपरेखा तैयार करना, रिसर्च डिजाइन। दोस्तों एक बात मैं आपको बता रहा हूँ, ये स्टेप आप बड़े ध्यान से नोट कर लेना, याद रख लेना। मैं कह रहा हूँ इसमें से क्वेश्चन आ सकता है, काफ़ी संभावना है, ठीक है, तो अच्छे से याद करना इनको। और अगला आता है दोस्तों हमारा, जैसे रिसर्च डिज़ाइन बताया था, हमें रिसर्च डिज़ाइन करना है कि किस तरह से हमारी जो शोध है वो कैसे होगी, उसका पूरा डिज़ाइन तैयार करना। उसके बाद आता है सैम्पलिंग, यानी कि हमें अपने रिसर्च के अंदर किस तरह के सैंपल इकट्ठा करने हैं वो। उसके बाद आता है डेटा कलेक्शन, हमें फिर डेटा इकट्ठा करना है अपनी रिसर्च के लिए, कहाँ कहाँ से डेटा लेके आना है, कैसे करना है, वो सारा इसके अंदर आएगा। उसके बाद आएगा हाइपोथेसिस टेस्टिंग, यानी कि ये सब कुछ करने के बाद में हमने जो हाइपोथेसिस बनाई थी, परिकल्पना की थी, उसे हम टेस्ट करेंगे इस दौरान। उसके बाद आएगा दोस्तों जनरलाइजेशन, यानी कि उसके बाद हम व्याख्या करेंगे, अपनी पूरी जो रिसर्च है उसे देखेंगे, व्याख्या करेंगे, हम समझाएंगे। और उसके बाद में लास्ट में हम निष्कर्ष निकालेंगे कि अपनी इस रिसर्च से क्या निष्कर्ष निकल के आया है, ये सारी बात करेंगे। और उसके बाद हम अपनी जो रिपोर्ट है वो सबमिट करेंगे, अपना जो रिसर्च है उसके बारे में हम फाइनल रिपोर्ट सबसे लास्ट में देंगे। तो दोस्तों इसमें से हमारा एक क्वेश्चन बन सकता है, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये आप अच्छे से कर लेना इसके एक एक पॉइंट को। और अब आगे देखते हैं कि आगे किस तरह की रिसर्च होती है, उसमें क्या क्या स्टेप होते हैं।
अगली आती है दोस्तों हमारे पास Scientific Research. इसके अंदर क्या होता है दोस्तों हम देखते हैं, और इससे काफ़ी बार क्वेश्चन आ चुके हैं और ऐस, ऐसे क्वेश्चन आने की संभावना आगे भी है। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले हम ऑब्जर्वेशन करते हैं, उसके बाद हम करते हैं फॉर्मेशन ऑफ हाइपोथेसिस। सबसे पहले उसका सहविचरण यानी कि निरीक्षण वगैरह करेंगे और उसके बाद हमारा हाइपोथेसिस बनेगा, उसके बाद होगा एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद होगा formulation of laws and theory. ठीक है, तो ये जो चीज़ है ये आपको याद रखनी है, सहविचरण, भ्रामक संबंधों का विचरण, सामान्यकरण, सिद्धांतिकरण। आप आप ना इंग्लिश है ना, इंग्लिश में सभी स्टेप ध्यान में रखना, क्योंकि हिंदी के अंदर हम काफ़ी बार कंफ्यूज हो जाते हैं। इसे हम हिंदी के अंदर एक शब्द को कई तरह से वो लिख देते हैं, तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि आप इंग्लिश के जो स्टेप है वो अच्छे से ध्यान में रखना। अगला आता है दोस्तों हमारे पास Action Research आता है। Action Research के अंदर क्या क्या होता है, और इसके अंदर अगर आपको ध्यान में हो तो अभी भी जुलाई दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन आया था। इसके अंदर होता है दोस्तों, सबसे पहले हम प्लान बनाते हैं, प्लान, फिर एक्ट, फिर ऑब्जर्व और फिर रिफ्लेक्ट। इस तरह से इसमें चार स्टेप होते हैं। हिंदी में अगर हम बात करें तो इसके अंदर होता है योजना निर्माण, क्रियान्वयन, प्रेक्षण और फिर विमर्श, ये होते हैं। और आगे हम देखते हैं दोस्तों शोध निबंध। शोध निबंध के क्या क्या स्टेप होते हैं वो देखते हैं। इसके अंदर क्या होता है, इंट्रोडक्शन होता है, फिर लिटरेचर रिव्यू होता है, फिर रिसर्च मेथडोलॉजी होती है और फिर रिजल्ट होता है और फिर डिस्कशन एंड कंक्लूजन होता है। ठीक है, और इसमें भी आप वही बात है, इंग्लिश में याद रखना, आपको ज़्यादा आसानी होगी। और आगे देखते हैं हम step of descriptive research. Descriptive research यानी कि वर्णनात्मक रिसर्च होती है, उसके क्या क्या स्टेप होते हैं वो है यहाँ पे एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स और selection of technique, selection of sample, data collection, data classification and analysis, और लास्ट में आता है रिपोर्ट राइटिंग। दोस्तों आप देख रहे होंगे कि सभी के लिए जो स्टेप है वो कुछ ना कुछ अलग है कहीं ना कहीं, तो ये सभी हमें ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। इनमें से काफ़ी बार क्वेश्चन आ जाता है। और अगला देखते हैं हम दोस्तों Research Proposal. रिसर्च रिपोर्ट जो लिखते हैं उसके क्या क्या स्टेप होते हैं। इसमें होता है इंट्रोडक्शन, फिर होता है एम, फिर होता है ऑब्जेक्ट, फिर होता है मेथडोलॉजी, फिर होता है फाइंडिंग, फिर होती है कंक्लूजन और फिर होती है रिकमेंडेशन। ठीक है, और यहाँ से आप हिंदी में भी देख सकते हैं प्रस्तावना, लक्ष्य, उद्देश्य, प्रविधि, निष्कर्ष, उपहास, संस्तुति। अब दोस्तों आप हिंदी में भी देख सकते हैं ये, तो ये आप स्टेप, सभी स्टेप आप ध्यान में रखना, क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन बनने की बहुत ज़्यादा संभावना है। यहाँ पे सात तरह के मैंने रिसर्च दे रखे हैं, उनके स्टेप दे रखे हैं, जैसे सिंपल रिसर्च दे दिया, scientific research, action research, शोध निबंध, स्टेप ऑफ डिस्क्रिप्टिव रिसर्च और Research Proposal. ठीक है, और दोस्तों एक बात और बता दूं मैं आपको, अगर ये आपको ये नोट्स चाहिए, पी डी एफ में नोट्स चाहिए, तो इसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप ये नोट्स ले सकते हैं। ये नोट्स बिल्कुल फ्री में हैं। और दोस्तों अब हम देखते हैं कि यहाँ से अभी तक कितने क्वेश्चन बने, किस तरह के क्वेश्चन बने हैं स्टेप ऑफ रिसर्च से। ये देखिए दोस्तों, दिसंबर दो हज़ार तेरह का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर हम क्वेश्चन नंबर उनसठ देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, इसमें इन्होंने पूछा है वैज्ञानिक शोध की जो स्टेप है वो हमें बताने हैं। जैसा कि हमने पीछे पढ़ा था, उसमें था सहविचरण, भ्रामक संबंधों का बहिष्करण, फिर होता है सामान्यकरण और फिर होता है सिद्धांतिकरण। ठीक है, तो इस तरह से वो पूछ सकते हैं और अगर हम वो अच्छे से करेंगे तो हम किसी भी क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल आसानी से दे सकते हैं। और यहाँ पे आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं इसे। और आगे हम देखते हैं कि इससे किस तरह के क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। अब ये देखिए दोस्तों, सितंबर दो हज़ार तेरह का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर पचास, इसके अंदर देखिए शोध के चरणों का सही क्रम पहचानिए। इसमें भी हमें स्टेप बताने की कौन कौन से स्टेप हो गए। ये हमारी सिंपल रिसर्च है। इसके अंदर कहा है कि सबसे पहले विषय चयन, यानी कि जो सिलेक्शन ऑफ प्रॉब्लम जिसकी हम बात कर रहे थे वो है ये। और उसके बाद में साहित्य समीक्षा यानी कि लिटरेचर रिव्यू की जो बात कर रहे थे हम वो था। और उसके बाद है आंकड़ा चयन और फिर निष्कर्ष की व्याख्या। तो इसके अंदर इन्होंने क्या किया दोस्तों, चार स्टेप दे दिए, पूरे के पूरे स्टेप नहीं दिए, चार स्टेप बीच बीच में से उठा के दे दिए और हमें उसे क्रम वाइज लगाना है। ठीक है, तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये हमारे लिए कितना आसान है अगर हम एक बार अच्छे से कर लेते हैं तो। और और देखते हैं दोस्तों इसमें से किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, दिसंबर दो हज़ार चौदह का क्वेश्चन पेपर है ये, और इसके अंदर देखिए सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, शोध निबंध के अनिवार्य तत्व हमें बताने हैं। और ये भी हमने किया था। इसके अंदर होता है सबसे पहले प्रस्तावना, फिर फिर होता है साहित्य पुनर्वीक्षण, फिर होती है शोध प्रणालियाँ, फिर परिणाम और फिर चर्चा और निष्कर्ष। ये हमने बताया था आपको, वहाँ से आप देख सकते हैं। और अगर हम ये इंग्लिश के अंदर देखें तो इंग्लिश के अंदर देख लीजिए आप, ये देखिए इसके अंदर होता है इंट्रोडक्शन, लिटरेचर रिव्यू और रिसर्च रिसर्च मेथडोलॉजी, फिर रिजल्ट, डिस्कशन एंड कंक्लूजन। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरह से क्वेश्चन बार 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 रिपीट हो रहे, एक ही टॉपिक को लेकर वो बार बार क्वेश्चन दे देते हैं। और और क्वेश्चन हम देखते हैं कि इसमें किस तरह से रिपीट हुए, ताकि आप अच्छे से समझ पाओ कि हमारे लिए स्टेप ऑफ रिसर्च करना कितना महत्वपूर्ण है।
अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन पेपर है जुलाई दो हज़ार सोलह का। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि शोध करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी आरंभिक अनिवार्यता की अपेक्षा है। ठीक है, अब इसमें जैसे कि मैंने बताया था कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, फाइंडिंग प्रॉब्लम, यानी कि जो प्रॉब्लम है उसका सिलेक्शन करते हैं। तो इसका क्या आएगा, ये ऑप्शन नंबर टू, अनुसंधान प्रश्न तैयार करना, ये हमारी सबसे पहली अनिवार्यता हो जाएगी। और और देखते हैं हम इसमें किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि हमने पेपर फर्स्ट की दो हज़ार बारह से लेकर जुलाई दो हज़ार अठारह तक की पी डी एफ बना रखी है, जिसमें टॉपिक वाइज हमने क्वेश्चन अलग कर रखे हैं। यानी कि टीचिंग से आज तक जो भी क्वेश्चन आए हैं दो हज़ार बारह से लेकर अठारह तक वो अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, रिसर्च के अलग है, रीजनिंग के अलग है। इस तरह से पेपर फर्स्ट में अपने जितने भी टॉपिक आते हैं उनकी पी डी एफ मैंने अलग अलग बना रखी है, जिनको देख कर आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि कौन से क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं और किन पर हमें फोकस करने की ज़रूरत है। और ये जो पी डी एफ है हमारी हिंदी और इंग्लिश में है, तो तो अगर कोई ये पी डी एफ लेना चाहे तो वो हमसे ले सकता है। इसका लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे एक बात और बता दूँ कि हमारी इस पी डी एफ से जुलाई दो हज़ार अठारह में अठारह क्वेश्चन बिल्कुल डिटो कॉपी आए थे, उसकी वीडियो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, और एक चीज़ और, इस पी डी एफ की कुछ सामान्य कॉस्ट भी हो सकती है। तो दोस्तों अगर किसी को भी ये पी डी एफ लेनी है तो वो हमसे कॉन्टैक्ट कर सकता है, लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अब ये देखिए दोस्तों, जनवरी दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन पेपर है। इन्होंने इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा हुआ है, अनुसंधान चरणों का कौन सा क्रम तार्किक है। यही हमें स्टेप बताने इसके अंदर, और वही बात दोस्तों बार बार रिपीट हो रही है। मैं आपको क्या बताऊं कि समस्या स्थापना करना, प्रॉब्लम सिलेक्शन ऑफ प्रॉब्लम, फिर परिकल्पना निर्माण, फिर शोध अभिकल्प का विकास करना, फिर प्रदत्त एकत्रीकरण, प्रदत्त विश्लेषण, सामान्यकरण, निष्कर्ष। और ये दोस्तों वही चीज़ें जो मैंने आपको बता दी है। ठीक है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। और ये देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन नंबर टू दिया हुआ है। इसमें इन्होंने क्रियात्मक अनुसंधान करने में सोपानों का सामान्य अनुक्रम बताना है। इसके अंदर मैंने बताया था कि Action Research के अंदर हम कौन कौन से स्टेप यूज करते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले योजना निर्माण होता है, फिर क्रियान्वयन होता है, फिर प्रेक्षण होता है और फिर विमर्श होता है। ठीक है, और और मैं आपको दिखाता हूँ और क्वेश्चन। अभी जो हमारा जुलाई दो हज़ार अठारह में जो पेपर आया है उसके अंदर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। अब ये देखिए दोस्तों, जुलाई दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर सेवन, क्रियाकलापों के निम्नलिखित समुच्चय में से कौन सा समुच्चय क्रियात्मक शोध को बताता है। ठीक है, तो इसके अंदर भी वही बात आ गई, नियोजन, क्रियान्वयन, प्रेक्षण, गहन चिंतन करना। दोस्तों अगर यहाँ पे आप हिंदी में पढ़ोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, मैं आपको अभी इंग्लिश में दिखाता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ये क्या कहना चाहता है। अब ये देखिए दोस्तों, अब ये देखिए दोस्तों, Which of the following sets of activity best indicate the cyclic nature of action research। ठीक है, अब ये देखिए प्लान, एक्ट, ऑब्जर्व और रिफ्लेक्ट, इसने वही बात कह दी जो बात हमने पहले पढ़ी है। तो ये हमारे लिए कितना आसान है आप देख सकते हैं। अगर आप तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों ये हमारे लिए कितना आसान हो जाता है अगर एक बार हम इनको अच्छे से कर लेते हैं। और दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये पीडीएफ आप हमसे ले सकते हैं, इसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसके बारे में हमें ज़रूर बताइएगा। और और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।